Hey beauties, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे Cleansing के बारे में कि सिंगल Cleansing क्या होती है, Double Cleansing क्या होती है, कब हमें सिंगल Cleansing करनी चाहिए, कब Double Cleansing करनी चाहिए, oil-based cleansers क्या हैं और सिंपल जो हम आजकल क्रीम बेस्ड cleansers यूज़ करते हैं वो क्या हैं, माइसेलर वाटर के बारे में। और अगर आपके पास कोई अच्छा cleanser मौजूद नहीं है तो घर में भी हम चीज़ों से Cleansing कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। एक अच्छी skin के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपकी skin अच्छे तरीके से साफ़ सुथरी होनी चाहिए, clean होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी skin clean नहीं है, साफ़ नहीं है, तो उसके ऊपर आप जितनी भी products लगाएंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। एक अच्छी skincare routine के लिए एक क्लियर कैनवस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक गुड हेल्दी skin के लिए अच्छी Cleansing करना सबसे ज़्यादा मस्ट है। बहुत सारी cleansers जो हैं वो मार्केट में मौजूद हैं, जिसमें जेल बेस्ड cleansers हैं, Cleansing tissues and wipes भी आते हैं, oil-based cleansers हैं और Cleansing foams हैं, सोप्स हैं। आज हम इन तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कौन सी skin type के लिए कौन सा cleanser best है और हमें किस तरीके से Cleansing करनी चाहिए, Double Cleansing कैसे करनी चाहिए और Double Cleansing कब हमें करनी चाहिए, कब हमें इसकी ज़रूरत होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक Cleansing routine के बारे में। इसमें यह है कि अगर आपने सारा दिन अपने घर पर गुजारा है और कोई makeup भी नहीं किया है तो सिर्फ एक स्टेप Cleansing ही हमारे लिए काफ़ी होगी। वो एक स्टेप Cleansing आप फेस वॉश की सूरत में कर सकते हैं कि कोई भी जेंटल हाइड्रेटिंग फोमिंग cleanser आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे कि जब भी आप किसी भी फेस वॉश से या फोमिंग cleanser से अपना फेस धोएं तो कोशिश करें पानी को अपने फेस पर ना रगड़ें। Remember to use your fourth finger as it is putting the least pressure on your skin. Treat your skin like a baby, put very less pressure on your skin. एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जब आप फेस को पानी से धोएं तो पानी के टेम्परेचर का ख्याल रखें। नॉर्मल टेम्परेचर वाटर से धोएं और कोशिश करें जब आप फेस वॉश कर लें तो आखिर में ठंडे पानी से धोएं। इससे आपके पोर्स जो होंगे वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। वो पोर्स, ठंडा पानी जो होता है वो आपके पोर्स को श्रिंक कर देता है। सो, अब हम बात करते हैं कि अगर आपने अपनी skin पर सिर्फ sunscreen या सनब्लॉक वगैरह लगाया हुआ है तो आपको किस तरीके से अपनी Cleansing करनी है। इस सूरत में सिर्फ cleanser से फेस साफ़ करना काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि सनब्लॉक काफ़ी हार्ड होता है, मुश्किल से आपकी skin से निकलता है, तो इसके लिए आपको Double Cleanse करना पड़ेगा। अब Double Cleanse सिर्फ sunscreen लगाने की सूरत में इस तरह आप कर सकते हैं, आप फेस को टू टाइम्स फेस वॉश से धोएं या फोमिंग cleanser से धोएं, मगर आपने अपने फेस को टू टाइम्स वॉश करना है ताकि आपका sunscreen अच्छे तरीके से आपकी skin से निकल जाए। नाउ अब हम अब बात करेंगे कि आपने अगर makeup किया हुआ है, आपने फाउंडेशन लगाया हुआ है, तो इसके लिए आपको अपने फेस को थॉरोली क्लेंस करना होगा। इसके लिए double cleansing is a must. और you go to sleep, if you want your skin healthy and bright then you have to do double cleanse if you are wearing makeup. Oil cleansers are the best to remove your makeup क्योंकि ये आपके makeup को मेल्ट कर देते हैं। It can easily melt your makeup away, your foundation, your eye makeup, your mascara, your lip makeup, anything you wear on your skin. तो इसके लिए सबसे पहले आपने oil cleanser से अपने फेस को क्लीन करना है। दो से तीन पंप्स आपने इस oil cleanser के लेने हैं। कोरियन ज़्यादातर जो हैं वो oil cleansers यूज़ करते हैं। ये oil cleanser भी जो है आपके makeup को मेल्ट कर देते हैं। ये बहुत अच्छा oil cleanser है, मैं इसे काफ़ी अरसे से यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी oil cleanser लेके अपने makeup को मेल्ट कर सकते हैं। आजकल क्लेंजिंग बाम्स भी आ रहे हैं, वो भी makeup को बहुत अच्छे तरीके से मेल्ट करते हैं। सो रोलिंग मोशन में आपने मसाज करना है अपने फेस का और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे आप इसको अपने फेस के ऊपर लगाएंगे आपका makeup मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। फिर किसी भी स्पंज पैड के ऊपर आपने जो है उसको गीला करना है स्पंजिंग पैड को, और उसको उससे लेकर अपने फेस को क्लीन कर देना है। अगर आपके पास इस किस्म का कोई क्लेंजिंग बाम मौजूद नहीं है या क्लेंजिंग oil मौजूद नहीं है तो आप सिंपल कोई भी oil लेकर cleansing कर सकते हैं, makeup को मेल्ट कर सकते हैं। इसके लिए हम आलमंड oil भी यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए हम कोकोनट oil भी यूज़ कर सकते हैं। मगर coconut oil, almond oil use करने से पहले आप पैच टेस्ट कर लें, क्योंकि मैं रेकमेंड नहीं करूँगी oil based cleansing. बाज़ लोगों को सूट नहीं करती है, कुछ लोगों को pores block हो जाते हैं जिसकी वजह से उनको ब्लैक हेड्स और एक्नी की शिकायत भी हो सकती है। तो अगर आपको ये कोकोनट oil या आलमंड oil या कोई भी oil आपको सूट करता है तो पैच टेस्ट करें। अगर आपको सूट करता है तो आप सिंपली इससे भी अपने makeup को रिमूव कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को coconut oil suit करता है, ऑलिव भी सूट कर जाता है कुछ लोगों को, लेकिन ये कि इसके लिए आप पैच टेस्ट ज़रूर करें। सेकंड स्टेप अब ये है कि जब आपने oil based cleanser से अपने फेस को साफ़ कर लिया, चाहे वो क्लेंजिंग बाम था, क्लेंजिंग oil था, या अगर आपके पास ये सब चीज़ें मौजूद नहीं हैं तो क्रीम बेस्ड cleansers तो हर एक के पास घर में मौजूद होते हैं। आपने उस क्रीम बेस्ड cleanser से अपने makeup को अच्छे तरीके से साफ़ करना है। Then next step ये है कि आपने बहुत ही अच्छे हाइड्रेटिंग फेस वॉश से अपने फेस को वॉश करना है। ये इस तरीके से double cleansing होती है कि पहले आपने makeup को मेल्ट किया, then आपने किसी भी अच्छे फेस वॉश से जो भी आप यूज़ करते हैं, जो आपकी skin को सूट करता है, उससे आपको अपने फेस को साफ़ करना है। नाउ अब हम बात करते हैं एक्नी प्रोन skin के हवाले से। बहुत सारे लोगों को मुश्किल लगता है एक्नी प्रोन skin की cleansing करना। ये एक बहुत ही चैलेंज होता है क्योंकि बाज़ औक़ात अगर हम Cleansing करते हैं तो बाज़ औक़ात आपके जो पिंपल्स हैं, दाने हैं, वो और भी बढ़ सकते हैं। तो इसके लिए इम्पॉर्टेंट है आप एक ऐसा cleanser अपने फेस पर इस्तेमाल करें जो कि आपकी skin को एक तो ड्राई ना करे और आपकी skin पर से सारी impurities निकाल दे। तो इसके लिए इम्पॉर्टेंट है कुछ पॉइंट्स जो आपको अपने cleanser को ख़रीदते वक्त इस्तेमाल करने से पहले उसमें देखना चाहिए कि उसमें क्या क्या ये क्या ये पॉइंट्स मौजूद हैं, क्या वो लो पीएच है, क्या वो जेंटल है, क्या वो माइल्ड है, क्या वो हाइड्रेटिंग है। अगर ये सारी खसूसियात उसमें मौजूद हैं तो वो फेस वॉश आप ज़रूर ख़रीदें और उसको यूज़ करें। अच्छा, एक्नी प्रोन skin वालों के लिए ज़रूरी है कि वो कोशिश करें कि फ़ेस वॉश करने के बाद टावल से फेस को ड्राई ना करें, क्योंकि टावल में जो जर्म्स होते हैं वो बाद में दोबारा आपके फेस पे लग के मज़ीद एक्नी कॉज कर सकते हैं। और इससे अगर आपने टावल से अपनी skin को रगड़ा है तो आपकी skin इरिटेट भी हो जाती है। ऑयली skin वालों के लिए मैं रेकमेंड करती हूँ कोई भी जेल बेस्ड cleanser use करें, कोई भी अच्छा gel based foaming cleanser use करें या उसके अंदर सैलिसाइलिक एसिड मौजूद हो तो वो अपनी आपकी एक्नी को कम करने में मज़ीद मदद करता है। आजकल वैसे भी सर्दी आने वाली है, कोशिश करें या जिन लोगों की ड्राई skin है आप कोई हाइड्रेटिंग cleanser use करें। हाइड्रेटिंग cleanser इसलिए क्योंकि जब आप मौसम ठंडा हो जाता है तो आपकी skin में से वैसे भी ड्राई वेदर की वजह से मॉइस्चर कम होने लगता है, तो एक अच्छा हाइड्रेटिंग cleanser आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सेरावे का हाइड्रेटिंग cleanser भी अच्छा है और भी इसके अलावा बहुत सारे अच्छे हाइड्रेटिंग cleansers आते हैं। कोशिश करें कोई भी ऐसा फेस वॉश यूज़ ना करें जिसको यूज़ करने के बाद आपको ऐसा लगे कि आपकी skin खिंच रही है और आपको जो है खिंची खिंची सी skin फील हो रही है, तो ऐसा cleanser आप यूज़ ना करें। और अब बात करते हैं कि अगर आपके घर में कोई cleanser मौजूद नहीं है तो आप सिंपल कच्चे दूध से भी अपने फेस को साफ़ कर सकते हैं। कच्चा दूध भी आ, कच्चे दूध में भी आपको पता है कि लैक्टिक एसिड मौजूद होता है। लैक्टिक एसिड आपकी skin को clean करता है। लैक्टिक एसिड भी बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है। डिफरेंट कंपनीज़ भी आजकल इसको अपनी इंग्रेडिएंट्स के तौर पे यूज़ कर रही हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप घर में एक और अच्छा cleanser कैसे बना सकते हैं। आप एक अच्छा cleanser simple aloe vera gel का एक चम्मच लें, रोज़ वाटर का एक चम्मच लें और आ, किसी भी बोल में इसको मिक्स करें और चाहें तो फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन, अगर आपको लेमन इरिटेट नहीं करता है वो भी डाल लें और इसको लेके आप अपने फेस पर लगाएं। इसको सर्कुलर मोशन में मसाज करें। कोशिश करें और आंखों में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए क्योंकि आइज़ को ये इरिटेट कर सकता है। और पाँच मिनट इसको लगा रहने दें, उसके बाद आप अपना फेस धो लें। इससे भी बहुत अच्छा आपका फेस clean हो जाएगा, बहुत ग्लोई इफ़ेक्ट देता है। ये एक तरह का डीआईवाई cleanser है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और मुझे बता सकते हैं कि आपको ये cleanser कैसा लगा।
इसके अलावा मैं आपको एक टिप और देना चाहूँगी कि माइसेलर वाटर बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं makeup को हटाने के लिए। माइसेलर वाटर से भी हम Double Cleansing कर सकते हैं कि जब जैसे हमने Cleansing oil यूज़ किया था पहले मेल्ट करने के लिए makeup को, इसी तरह जब आपने makeup किया हुआ हो आप माइसेलर वाटर को यूज़ करें अपने फेस को, या तो किसी कॉटन पैड के ऊपर इसको डाल लें माइसेलर वाटर को और अपने फेस को साफ़ करें। एक बहुत अच्छी हैक है कि आप किसी भी स्प्रे बॉटल के अंदर माइसेलर वाटर को डाल लें और अपने फेस पे इसको स्प्रे करें। एक मिनट इसको छोड़ेंगे, आपका makeup खुद ही मेल्ट होगा। फिर आपने किसी भी Cleansing pad से, टिश्यू से या वाइप से आपने अपने फेस को साफ़ कर लेना है। बहुत ज़्यादा अपने फेस को रगड़ना नहीं है, क्योंकि अगर आप अपने फेस को बहुत ज़्यादा रगड़ते हैं तो फाइन लाइंस और रिंकल्स हो जाते हैं। माइसेलर वाटर से आपने अपने makeup को साफ़ कर लिया, then आपने फिर दोबारा से फेस वॉश से, एक अच्छे हाइड्रेटिंग cleanser से अपने फेस को वॉश करना है। इस तरीके से आपकी Double Cleansing complete हो जाएगी। आज हमने बात की Cleansing के बारे में। अगर मज़ीद आपको कोई इस बारे में पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया हो तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी कि हर पॉइंट और हर चीज़ को कवर करूं, Cleansing मेथड्स के बारे में बताऊं, क्योंकि Double Cleansing मेथड्स आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं और इससे आपकी skin पे सीरियसली बहुत ज़्यादा अच्छे इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं और एक क्लियर कैनवस मिल जाता है आपको अपनी skin के routine के लिए। जब आप अच्छी तरीके से skin को क्लियर करते हैं तो आपकी जो products आप इस्तेमाल करते हैं वो भी इफ़ेक्टिवली वर्क करती हैं। I hope you like this video. Please comment, like, share and press the bell icon to get notified whenever I upload any video. Thank you so much for watching. Bye bye.